नमस्कार दोस्तों, कॉइन स्टार्स चैनल में आपका स्वागत है स्वतंत्र भारत के एक रुपए के सिक्कों की इस श्रुंकला में आपका स्वागत है आज हम एक रुपए के कॉमेमरटिव सिक्कों के 21 से 23 प्रकार के सिक्कों की बात करेंगे इस श्रुंकला में हमने पहले ही एपिसोड 81, 83, 85, 87, 89, 92 और 94 में पहले के 20 प्रकार के सिक्कों की बात की है 21 प्रकार का यह स्मारक सिक्का सन 1999 में बनाया गया था यह सिक्का तीन मिंट में डाला गया था बॉमे मिंट, कलकटा मिंट और नौइडा मिंट इस स्मारक सिक्क की विशय वस्तू थी संत ग्नानेश्वर हाला कि संत ग्नानेश्वर को 1996 में ही 700 साल हो चुके थी लेकिन उसके तीन साल बात यह स्मारक सिक्का बनाया गया था 21 यह प्रकार के यह स्मारक सिक्क को जनवरी 1999 में जारी किया गया था स्क्रीन पर आप देख सकते हैं इन सिक्कों की टेक्निकल डीजेज संत ग्नानेश्वर का यह सिक्क का बॉम्मे मिंट ने जारी किया था बॉम्मे मिंट का इन सिक्कों का मिंटे स्था 85,27,000 सिक्के बॉम्मे मिंट के यह सिक्के कॉमन प्रकार के होते हैं इन सिक्कों की कीमत उनकी कंडिशन के आधार पर 5 रुपयों से लेकर 25 रुपयों तक होती है कलकत्ता मिंट ने यह स्मारक सिख्के कितने बनाये थे उसकी जानकारी अभी तक उपलब नहीं हुई है किन्तु यह कलकत्ता मिंट का सिख्का common होता है और किस सिख्के की कीमत उसकी condition के आधार पर 5 रुपयों से लेकर 25 रुपयों तक होती है तीसरी मिंट, नौइडा मिंट ने यसिख्ये कितने ढाले थे उसके आकड़े अभी तक उपलब नहीं हुवे हैं किन्तू नौइडा मिंट के यसिख्ये कौमन प्रकार के होते हैं और इन सिक्कों की कीमत उनकी कंडिशन के आधार पर 5 रुपयों से लेकर 25 रुपयों तक होती है लोक नायक जैप्रकाश नारायन की जन्मजरिंतिय के उपलक्ष में इस स्मारक सिक्का नंबर 22 को जारी किया गया था प्लेन एज़ प्रकार कायसिक का दो मिंट वंबे मिंट और हैदरबाद मिंट में चारी किया गया था जैप्रकाश नारायन के इस स्मारक सिक्के को 11 अक्तूबर 2002 में जारी किया गया था स्क्रीन पर आप देख सकते हैं इस सिक्के की टेकनिकल डीटेल्स 22 नंबर का जह स्मारक सिक्का बंबे मिंट में जारी किया गया था इस सिक्के में दो प्रकार होते हैं पहले प्रकार के सिक्कों में बंबे मिंट का चिन्न डायमंड वर्ष के आकणों के नीचे होता है बंबे मिंट में इन सिक्कों का मिंटे स्था 31,63,000 सिक्के बंबे मिंट के यह पहले प्रकार के सिक्के कॉमन होते हैं इन सिक्कों की कीमत उनकी कंडिशन के आधार पर 5 रुपयों से लेकर 25 रुपयों तक होती है बॉम्मे मिंट के दूसरे प्रकार के इन सिक्कों में डैमंड मिंट मार्क नहीं होता है और वर्ष के आंकणों की नीचे की जगा खाली होती है यहाँ इसलिए हुआ था क्योंकि डैमंड प्रकार के सिक्कों वाली डाई ज्यादा चलने के कारण पुरानी हो जाती थी और इसी वज़े से वो गिस्गर खराब हो जाती थी और इसका सीधा असर वर्ष के आंकड़े और मिंट मार्क पर पड़ता था मिंट मार्क छोटा होने की वज़े से अच्छी तरह छप नहीं सकता है और ऐसे सिक्कों पर मिंट मार्क नहीं होने की वज़े से एक नई वराइटी बन जाती है कई लोग ऐसे सिक्कों को कलकटा मिंट का एकर बेजते हैं लेकिन कलकटा मिंट ने यह सिक्के कभी नहीं बनाये थे, इस प्रकार के मिंट मार्क बगेर के सिक्के रेर होते हैं, इन सिक्व की कीमत उनकी कंडिशन के आधार पर 700 रुपेयों से लेकर 1500 रुपेयों तक होती है हैदराबाद मिंट ने यह स्मारक सिक्के कितने बनाए थे उसकी जानकारी आप्रकाशित है किन्तु है यह सिक्के कॉमन प्रकार के होते हैं और उनकी कीमत इनकी कंडिशन के आधार पर 5 रुपयों से लेकर 25 रुपयों तक होती है 23 प्रकार का यह स्मारक सिक्का वर्ष 2003 में बनाया गया था बारत की दो मिंट ने इन सिक्कों को डाला था यह मिंट है हैं हैदराबाद मिंट और बॉमे मिंट प्लेन एच प्रकार के यह सिक्के पहले के स्मारक सिक्कों के जैसे ही बनाये गये थे इन्सिक्कों की विशय वस्तूती सत्रावी सती के महा नायक वीर दुर्गादास वीर दुर्गादास का यसिक्का 25 अक्तूबर 2003 को जारी किया गया था स्क्रीन पर आप देख सकते हैं इन्सिक्कों की टेक्निकल डीटेल्स हैदराबाद मिंट ने यसिक्के कितने बनाये थे उसके मिंटिस फिगर्स अभी तक उपलब नहीं हुए है यसिक्के थोड़े स्कैर्स प्रकार के होते हैं और इन्सिक्कों की कीमत उनकी कंडिशन के आधार पर 25 रुपयों से लेकर 150 रुपयों तक होती है वीर दुर्गादास के यसमारक सिक्के बॉमे मिंट ने भी जारी किये थे लेकिन बॉमे मिंट में इन्सिक्कों का मिंटिस क्या था उसकी जानकारी अभी तक उपलब नहीं हुई है बॉम्मे मिंट के वीर दुर्गादास के सिक्के रेर होते हैं और इन सिक्कों की कीमत उनकी कंडिशन के आधार पर 500 रुपयों से लेकर 2000 रुपयों तक होती है स्वतंत्र भारत के समारक सिक्कों की जानकारी के लिए हमने जो श्रूंखला बनाई है उसमें एपिसोड 81 में 1964 में बने जवाहरलाल नहरू के समारक सिक्कों की बात की गई है एपिसोड 83 में 1989 में बने महात्मा गांदी की जन्मशती पर बने सिक्कों की समपूर्ण जानकारी बताई गई है यह सिक्के कौन से हैं और उनकी कीमत क्या होती है यह सारी जानकारी आपको इस एपिसोड में मिलेगी एपिसोड 85 में तीसरे प्रकार के एक रुपे के समारक सिक्कों की बात की गई है यह सिक्के रेर होते है आप यहों एपिसोड जुरूर देखिएगा हो सकता है आपके पास भी यह सिक्के हो एपिसोड 87 में हमने स्वारक सिक्के चार से लेकर साथ तक के सिक्कों की बात की है यह चार प्रकार के सिक्के कौन से थे उन्हें कौन से मिंट में बनाया गया था और उन सारे सिक्कों की आज कीमत क्या होती है इन सारी चीजों का ब्यारा हमने एपिसोड 87 में दिया है एपिसोड 89 में एक रुपए के समारक सिक्कों के 8 फे से 14 प्रकार के सिक्कों की जानकारी उनका मिंटेच और उनकी कीमत बताई गई है इन सारे एपिसोड की लिंक आपको नीचे description box में मिलेगी इन एपिसोड को आप जुरूर देखिएगा इन एपिसोड से आपको इन सारे सिक्कों की कीमत पता चलेगी एपिसोड बानवे में एक रुपए के समारक सिक्कों के 15-17 प्रकार के सिक्कों की कहानी बताई गई है इन सिक्कों की क्या कीमत होती है और उनमें कौन से विविद प्रकार के सिक्के देखने को मिलते हैं उसकी संखुन जानकारी आपको एपिसोड 92 में मिलेगी एपिसोड चुरानवे में हमने एक रुपए के स्मारक सिक्के क्रमांग 18 से 20 प्रकार के तीन सिक्कों की बात की है यह तीन स्मारक सिक्के कौन से हैं, उनमें क्या विवित्ता होती है और उनकी क्या कीमत होती है इसकी संपूर्ण जानकारी आपको एपिसोड में मिलेगी एक रुपए की इस commemorative coins की यह श्रुंखला आगी भी जारी रहेगी इस श्रुंखला से आपको collection के लिए कौन से सिथ के क्या दाम में लेने होते हैं यहाँ पता चलेगा इस तरह आप एक सुन्दर collection कर पाएंगे Happy collecting, धन्यवाद अगले एपिसोड में फिर ऐसे ही किसी मज़दार सिख्के की कहानी लेकर फिर प्रस्तुत होंगे धन्यवाद अगर आपके पास यह सिख्का हो तो नीचे कमेंट में लिख कर हमें बताएं सिख्के जमा करिए, आनंद के साथ पैसरी कमाईए धन्यवाद क्या आप चाते हैं कि आपका नाम और आपकी कमेंट हमारे वीडियो में आए आपको सिर्फ इतना करना है कोईन स्टार्ट स्यनल को सबस्क्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए और नीचे कमेंट सेक्षन में आपके विचार लिखिए हम कोशिश करेंगे कि आपकी कमेंट्स हमारे आने वाले एपिसोड्स में आए हम आपकी सारी कमेंट्स पढ़ते हैं हम आने जह सारी कि आनी मारे आने नहें हम कि ऩारो सारी याले आने जगर नहें करें कि सी घएिसोड़त Mete Cape della आने आने जहा вкус हमारे जहाने कि इपते हैं